इस video में मैं आपको बताने वाला हूं फ्रेंड्स कि Facebook में मूव टू recycle bin का ऑप्शन क्या है और आप इसका यूज कैसे कर सकते हैं। तो ये जानने के लिए आप इस वीडियो को शुरू से लास्ट तक देखिएगा और अगर आप मेरे यूट्यूब चैनल पर नए हैं, इस चैनल को सब्सक्राइब करके पास वाले नोटिफिकेशन बेल को दबाकर ऑल के ऑप्शन पर जरूर क्लिक कर दीजिएगा। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो उसके लिए आपको चले जाना है Facebook में। उसके बाद फ्रेंड्स पहले क्या होता था कि आपको अपने Facebook अकाउंट से अपनी किसी भी फोटो, वीडियो या फिर पोस्ट को डिलीट करना होता था। तो फ्रेंड्स आप यहाँ थ्री लाइन पर क्लिक करके आप यहाँ उसके बाद आप यहाँ अपने आईडी के नाम पर क्लिक करते थे। उसके बाद फ्रेंड्स आप नीचे आते थे और उसके बाद आपको अपने जिस भी फोटो या वीडियो को डिलीट करना होता था तो उसके लिए आप उसके ऊपर के सामने वाले इस थ्री डॉट के आइकन पर क्लिक करते थे। उसके बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ जो है डिलीट का ऑप्शन मिल जाता था। तो फ्रेंड्स जब आप यहाँ डिलीट पर क्लिक कर देते थे तो आपका वो फोटो या वीडियो Facebook से हमेशा के लिए डिलीट हो जाता था। लेकिन फ्रेंड्स अब क्या होगा, अब अगर आप अपने Facebook से किसी भी फोटो या वीडियो को डिलीट करेंगे तो फ्रेंड्स डिलीट करने के लिए जब जब आप यहाँ थ्री डॉट पर क्लिक करेंगे उसके बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ डिलीट का ऑप्शन नहीं मिलेगा, आपको यहाँ मूव टू recycle bin का ऑप्शन मिलेगा। लेकिन फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं कि ये ऑप्शन आपको तभी मिलेगा जब आप अपने Facebook ऐप को अपडेट कर लेंगे, क्योंकि ये ऑप्शन जो है Facebook के नए वर्जन में ही है। तो फ्रेंड्स आपको सबसे पहले अपने Facebook ऐप को अपडेट कर लेना है। उसके बाद फ्रेंड्स आपको अपने किसी भी फोटो को डिलीट करने के लिए आपको यहाँ थ्री डॉट पर क्लिक करना है। उसके बाद आपको यहाँ ऑप्शन मिल जाएगा मूव टू recycle bin का, तो आपको इस पर क्लिक कर देना है। उसके बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ मूव पर क्लिक कर देना है। उसके बाद फ्रेंड्स क्या होगा कि आपका वो फोटो जो है यहाँ से डिलीट हो जाएगा और फ्रेंड्स यहां से डिलीट होकर आपके Facebook के recycle bin में ऐड हो जाएगा। और फ्रेंड्स recycle bin में ऐड हो जाने के बाद अगर आप 30 दिन तक उस फोटो को recycle bin से वापस नहीं करेंगे तो फ्रेंड्स आपका वो फोटो हमेशा के लिए डिलीट हो जाएगा। लेकिन फ्रेंड्स अगर आप ये चाहते हैं कि यहां से हमने जिस फोटो को डिलीट किया है तो हम उसे जो है वापस कर लें, तो फ्रेंड्स अब आप recycle bin में जाकर उस फोटो को वापस कर सकते हैं। जैसे कि फ्रेंड्स मैंने उस फोटो को डिलीट कर दिया है। अब फ्रेंड्स हम जाते हैं अपने recycle bin में और फ्रेंड्स उस फोटो को जो है हम वापस कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स आपको यहां से डिलीट किए गए फोटो वीडियो को वापस लाने के लिए आप, आपको बैक आना है। तो फ्रेंड्स बैक आकर आपको नीचे आना है। नीचे आने के बाद आपको यहाँ सेटिंग एंड प्राइवेसी का ऑप्शन मिल जाएगा, तो आपको इस पर क्लिक करना है। उसके बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ सेटिंग का ऑप्शन मिल जाएगा, तो आपको इस पर क्लिक करना है। उसके बाद फ्रेंड्स जब आप नीचे आएंगे तो फ्रेंड्स आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा एक्टिविटी लॉग का, तो आपको इस पर क्लिक करना है। उसके बाद फ्रेंड्स इस तरीके से आपका पेज ओपन हो जाएगा। अब फ्रेंड्स जब आप थोड़े साइड आएंगे तो आपको ऑप्शन मिल जाएगा recycle bin का, तो आपको इस पर क्लिक करना है। उसके बाद फ्रेंड्स आप अपने Facebook अकाउंट से जिस भी फोटो को डिलीट किए थे यानी कि recycle bin में ऐड किए थे, तो फ्रेंड्स वो फोटो आपका यहाँ पर आ जाएगा। जैसे जैसे कि आप देख सकते हैं मैंने अभी इस फोटो को वहां से डिलीट किया था यानी कि recycle bin में ऐड किया था, तो फ्रेंड्स वो फोटो यहाँ पर आ चुका है। अब फ्रेंड्स देखिए होगा क्या कि अगर हम यहाँ से अपने इस पोस्ट को 30 दिन के भीतर रिकवर नहीं करेंगे यानी कि वापस नहीं करेंगे तो फ्रेंड्स ये फोटो या पोस्ट जो है हमेशा के लिए डिलीट हो जाएगा। लेकिन फ्रेंड्स अगर हम चाहें तो 30 दिन के अंदर अपने इस फोटो या पोस्ट को अपने Facebook अकाउंट में फिर से उसी जगह में वापस कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स वापस करने के लिए आपको क्या करना होगा कि आपको इस बॉक्स पर क्लिक करके इसको सेलेक्ट कर देना है। सेलेक्ट कर देने के बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ रीस्टोर पर क्लिक कर देना है। उसके बाद फ्रेंड्स एक बार आपको यहाँ रीस्टोर पर क्लिक कर देना है। उसके बाद आपका वो फोटो या पोस्ट आपके Facebook अकाउंट में उसी जगह में वापस आ जाएगा जहां से आपने उसको डिलीट किया था। तो उसके बाद फ्रेंड्स एक बार आपको क्या करना है कि आपको अपने Facebook ऐप को रिफ्रेश कर लेना है या फ्रेंड्स वापस आपको स्क्रीन पर आकर आपको फिर से Facebook ऐप को ओपन कर लेना है। उसके बाद फ्रेंड्स जब आप यहाँ थ्री डॉट पर क्लिक करके अपने आईडी के नाम पर क्लिक करके वापस आप अपने उसी जगह पर जाएंगे जहां से आपने उस फोटो को डिलीट किया था, तो फ्रेंड्स आपका वो फोटो जो है वहीं पर वापस आ जाएगा। जैसे कि फ्रेंड्स आप देख सकते हैं हमारा ये फोटो यहाँ पर वापस आ चुका है। तो फ्रेंड्स इस तरीके से आप recycle bin का यूज कर सकते हैं। यानी कि फ्रेंड्स आप जिस भी फोटो को recycle bin में ऐड करेंगे तो फ्रेंड्स आपका वो फोटो जो है recycle bin में 30 दिन तक के लिए ऐड हो जाएगा। और आप चाहें तो 30 दिन के अंदर उस फोटो या फिर पोस्ट को वापस आप अपने अकाउंट में कर सकते हैं। और अगर 30 दिन तक आप उसको वापस नहीं करेंगे तो फिर आपका वो फोटो या पोस्ट हमेशा के लिए आपके Facebook अकाउंट से डिलीट हो जाएगा। तो इस तरीके से आप Facebook में move to recycle bin option का यूज कर सकते हैं। अगर आपको यहाँ पे ये वीडियो पसंद आया है इसको लाइक करिए और अगर आप मेरे यूट्यूब चैनल पे नए हैं इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए।